ओम नमः शिवाय। दोस्तों, हिंदू धर्म में Pradosh व्रत का विशेष महत्व होता है और ये व्रत हर महीने की त्रयोदशी तिथि को रखा जाता है। शास्त्रों में कहा गया है कि कलयुग में भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए ये सबसे उत्तम उपाय और सबसे उत्तम व्रत होता है।
Pradosh
Pradosh काल में भगवान शिव की विधि विधान से अगर आप पूजा कर लेते हैं तो इसके साथ साथ आपको विशेष फल की तो प्राप्ति होती ही है, साथ ही आपकी सभी मनोकामनाएं भी पूरी हो जाती हैं। Pradosh व्रत महीने में दो बार आता है, एक कृष्ण पक्ष में और एक शुक्ल पक्ष में। तो दोस्तों, अगर आप केवल कृष्ण पक्ष के Pradosh व्रत रखना चाहते हैं, तब आप जब पहली बार Pradosh व्रत रख रहे हैं तब उस समय आपको संकल्प में केवल कृष्ण पक्ष के प्रदोष व्रतों का ही संकल्प लेना चाहिए। उसी प्रकार शुक्ल पक्ष में आने वाले प्रदोष व्रतों का भी संकल्प आप ले सकते हैं। साथ ही जो लोग भोलेनाथ में अटूट श्रद्धा रखते हैं, उनके परम भक्त होते हैं, वे साल भर में जितने भी प्रदोष व्रत आते हैं उन सभी को करते हैं। ऐसा माना जाता है कि त्रयोदशी तिथि के दिन प्रदोष काल के समय भगवान शिव कैलाश पर्वत के रजत भवन में तांडव करते हैं। ये आनंद का तांडव होता है और इस प्रकार प्रदोष काल में की गई पूजा का तुरंत फल भगवान शिव की कृपा से प्राप्त हो जाता है। कहा जाता है कि भगवान भोलेनाथ बहुत ही जल्दी और बहुत ही आसानी से प्रसन्न हो जाते हैं। बस ऐसे में कमी है तो श्रद्धा भाव की। अगर आपके मन में उनके प्रति अटूट श्रद्धा है, भक्ति भाव है, तो भोलेनाथ आपकी हर मनोकामना जरूर पूरी करेंगे। तो आइए दोस्तों, जान लेते हैं आषाढ़ शुक्ल महीने में पड़ने वाला प्रदोष व्रत कौन सा है, कब से लेकर कब तक त्रयोदशी तिथि रहने वाली है और प्रदोष काल का समय क्या रहेगा। साथ ही मैं आपको बताऊंगी कि प्रदोष व्रत के दिन आपको कौन से ऐसे काम हैं जो नहीं करने चाहिए, किन मंत्रों के जाप के साथ आप भोलेनाथ की पूजा कर सकते हैं और मैं आपको सुनाऊंगी इस दिन सुनी जाने वाली कथा भी। आषाढ़ महीने के शुक्ल पक्ष में आने वाला प्रदोष व्रत 21 जुलाई बुधवार के दिन है और त्रयोदशी तिथि प्रारंभ हो रही है 21 जुलाई की शाम चार बजकर सत्ताईस मिनट से और यह तिथि समाप्त हो रही है 22 जुलाई की दोपहर एक बजकर तैंतीस मिनट पर। इसके साथ ही 21 जुलाई को प्रदोष काल का समय रहने वाला है शाम छः बजकर चौबीस मिनट से रात सात बजकर चौवन मिनट तक। दोस्तों, त्रयोदशी तिथि जब भी दो दिन तक पड़ती है तो ऐसे में व्रत उस दिन रखना चाहिए जिस दिन प्रदोष काल का समय भी प्राप्त हो रहा हो। ऐसे में 21 जुलाई बुधवार के दिन प्रदोष काल का समय भी है, क्योंकि अगले दिन चतुर्दशी तिथि प्रारंभ हो जाएगी, तो इस वजह से व्रत बुधवार के दिन ही रखा जाएगा। आप पहले सुन लेते हैं Pradosh व्रत की कथा और उसके बाद मैं आपको बताऊंगी पूजा विधि और कुछ आसान से उपाय और नियमों के बारे में।
बुध प्रदोष की कथा के अनुसार एक बार एक व्यापारी का पुत्र था, उसका नया नया विवाह हुआ था, तो ऐसे में वो अपनी ससुराल अपनी पत्नी को विदा कराने के लिए पहुंच गया। ससुराल पहुंचा, उसकी खूब आवभगत की गई और फिर एक दिन उसने अपने ससुराल वालों से कहा और इस तरह उसने बुधवार के दिन अपनी पत्नी को विदा कराने का निश्चय कर लिया। ससुराल वालों ने उसे बहुत समझाया कि बुधवार के दिन लड़की की विदाई करना शुभ नहीं माना जाता, लेकिन व्यापारी का लड़का नहीं माना और उसने अपनी ससुराल वालों की एक बात भी नहीं सुनी और आखिरकार मजबूरी में ससुराल वालों को बेटी और दामाद की विदाई करनी पड़ी। इस प्रकार दोनों पति पत्नी अपने नगर से बाहर आ गए। दोनों पैदल ही अपने नगर को जा रहे थे। तभी रास्ते में चलते चलते युवक की पत्नी को प्यास लगी। ऐसे में पानी की खोज में वह युवक एक पेड़ के नीचे अपनी पत्नी को बिठाकर पानी लेने के लिए चला गया और जब वह पानी लेकर वापस लौटा तो दूर से उसने देखा कि उसकी पत्नी किसी अन्य पुरुष से हंस हंसकर बातें कर रही थी और उसी के लोटे से पानी भी पी रही थी। यह देखकर वो युवक बहुत क्रोधित हो गया और वह तुरंत अपनी पत्नी के पास आ गया और वहां आकर उसने देखा तो उसके आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहा, क्योंकि जिस पुरुष से उसकी पत्नी बात कर रही थी वो बिल्कुल उसी की हमशक्ल था, बिल्कुल उसी की तरह दिखाई देता था। यह देखकर वह युवक तो बहुत हैरान रह गया और तब उसने अपनी पत्नी को अपने साथ चलने के लिए कहा। ऐसे में वह पराया पुरुष भी उसकी पत्नी पर अपना अधिकार जमाने लगा, कहने लगा ये तो मेरी पत्नी है। अब ऐसे में दोनों ही युवक उस पत्नी के पीछे हाथापाई करने लगे। दोनों का विवाद इतना बढ़ गया और दोनों ही उस पत्नी पर अपना अपना अधिकार जमा रहे थे। जब विवाद बढ़ गया तो आसपास लोगों की भीड़ जुटनी शुरू हो गई। झगड़ा बढ़ता देखकर एक सिपाही वहां पहुंचा और वो उन तीनों को पकड़कर अपने राजा के यहाँ ले जाने लगा। उस सिपाही ने पत्नी से पूछा कि इनमें से तुम्हारा पति कौन सा है? लेकिन पत्नी परेशान, क्योंकि दोनों युवक बिल्कुल एक जैसे दिखते थे, अब वो किसे अपना पति कहे? तो इस प्रकार पत्नी कुछ नहीं बोली और वो चुप रही। जब युवक ने देखा कि उसकी पत्नी कुछ बोल नहीं रही है तो वो मन ही मन भगवान भोलेनाथ को याद करने लगा और भोलेनाथ से प्रार्थना करने लगा। मन ही मन कहने लगा कि हे प्रभु, हे भोलेनाथ, मुझे इस मुसीबत से बचाइए। मैंने अपनी ससुराल वालों का कहना ना मानकर आज बहुत भारी गलती की है। मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया है। हे प्रभु, मुझे किसी भी तरह इस मुसीबत से छुटकारा दिलाइए और मैं अपने जीवन में कभी भी ऐसी गलती दोबारा नहीं करूँगा। वह युवक मन ही मन भोलेनाथ को याद करता हुआ अपनी गलती का पश्चाताप कर रहा था। ऐसे में भोलेनाथ को उस पर दया आ गई और उन्होंने उस युवक को माफ़ कर दिया। इस प्रकार देखते ही देखते वह हमशक्ल पुरुष वहां से गायब हो गया और वह युवक अपनी पत्नी को लेकर फिर से अपनी ससुराल पहुंचा। फिर अगले दिन वह अपनी पत्नी को विदा कराकर अपने घर लेकर आया।
घर आकर दोनों पति पत्नी ने हर महीने की दोनों ही त्रयोदशी का व्रत करना प्रारंभ कर दिया। इस प्रकार भोलेनाथ की कृपा से दोनों पति पत्नी सुखपूर्वक रहने लगे। दोस्तों, यह थी बुध प्रदोष व्रत की कथा। आइए अब जान लेते हैं पूजा विधि और कुछ नियमों के बारे में। इस दिन Pradosh व्रत रखने वाले लोगों को सुबह स्नान करके साफ वस्त्र धारण करने चाहिए और फिर हाथ में जल या फिर अक्षत और पुष्प लेकर व्रत का संकल्प लेना चाहिए। सूर्य देवता को अर्घ देने के साथ ही शिव मंदिर में जाकर या भगवान भोलेनाथ की प्रतिमा या फिर तस्वीर के सामने घी का दीपक जलाना चाहिए और भोलेनाथ के मंत्रों का जाप करना चाहिए, जलाभिषेक करना चाहिए, साथ साथ पूरे शिव परिवार की भी पूजा करनी चाहिए। इस प्रकार सुबह की पूजा करते समय आप भोलेनाथ के मंत्रों का जाप करें, व्रत की कथा कहें और दूसरों को सुनाएं। इसके साथ ही आरती करें और फिर अपना व्रत प्रारंभ करें। व्रत के समय आपको झूठ, पाप, चोरी, निंदा जैसे कामों से बचना है और इसके अलावा आप दिन के समय दूध, फल, चाय, कॉफ़ी वगैरह ले सकते हैं। शाम की पूजा होती है सबसे विशेष, क्योंकि Pradosh काल में की गई पूजा का ही विशेष फल आपको मिलता है। तो Pradosh काल प्रारंभ होने से पहले ही आप स्नान करके पवित्र हो जाएं और उसके बाद आप सफ़ेद रंग के वस्त्र अगर पहन लेते हैं पूजा करते समय तो बहुत अच्छा रहता है। Pradosh काल की पूजा आप अपने घर में या फिर आसपास जो भी शिव मंदिर है वहां जाकर भी कर सकते हैं। अगर आप अपने घर में भगवान शिव जी की पूजा कर रहे हैं तो एक चौकी पर साफ कपड़ा बिछाएं, उसके ऊपर भगवान शिव, माँ पार्वती और भगवान गणेश जी की मूर्ति और या फिर तस्वीर स्थापित करें। ध्यान रखना है कि पूजा के समय चौकी पर आपको शिवलिंग जरूर स्थापित करना चाहिए। पूजा करते समय आपका मुंह पूर्व या फिर उत्तर दिशा की ओर होना चाहिए और सबसे पहले आपको गणेश भगवान को तिलक लगाना है। इसके साथ ही भोलेनाथ और माँ पार्वती को तिलक लगाना है। शिवलिंग को पंचामृत से स्नान कराना चाहिए। आपको जलाभिषेक करते समय इस बात का भी ध्यान रखना है कि जल की धारा टूटनी नहीं चाहिए। इसके साथ ही शिवलिंग पर आज के दिन भस्म, धतूरा, भांग, बेलपत्र अर्पित करने चाहिए। अखंडित चावल का प्रयोग पूजा में करना चाहिए। अखंडित चावल से बनी हुई खीर का भोग भगवान शिव को लगाना चाहिए। इसके साथ ही शुद्ध सात्विक चीज़ों का भी भोग आज के दिन आप भोलेनाथ को लगा सकते हैं। भगवान शिव के मंत्रों का जाप आपको करना है। शिव पंचाक्षर स्तोत्र का पाठ आपको करना है। महामृत्युंजय का पाठ करना बहुत शुभ रहता है। इसके साथ ही आपको व्रत की कथा भी सुननी है और दूसरों को सुना भी सकते हैं। आप आरती करने के साथ ही भगवान भोलेनाथ को जो भी भोग आपने लगाया है उसका वितरण अपने परिवार के सदस्यों में भी कर सकते हैं। व्रत करने वाले लोगों को शिवलिंग पर चढ़ाए गए फल नैवेद्य नहीं खाने चाहिए। परिवार के सदस्य खा सकते हैं, लेकिन जो लोग व्रत करते हैं उन्हें इन सब चीज़ों को नहीं खाना चाहिए। भोलेनाथ से क्षमा याचना जरूर करें कि दिन भर आपने जो भी व्रत किया है उसमें जाने अनजाने में आपसे जो भी गलती हुई हो उसके लिए भोलेनाथ आपको क्षमा करें।
इस प्रकार Pradosh व्रत के दिन आपको फलाहार करना चाहिए। कहा जाता है कि Pradosh व्रत में मीठा भोजन किया जाता है, इस दिन अन्न ग्रहण नहीं किया जाता, अगले दिन व्रत खोला जाता है। तो आपकी जैसी भी सामर्थ्य हो आप उसके अनुसार Pradosh व्रत के दिन शाम को चाहे तो अन्न ग्रहण कर सकते हैं, नहीं तो अगले दिन पूजा करने के साथ ही आप अपना व्रत खोल सकते हैं। Pradosh व्रत के दिन इस विशेष मंत्र का जाप भोलेनाथ की पूजा करते समय जरूर करना चाहिए। मंत्र है भवाय भवनाशाय महादेवाय धीमते रुद्राय नीलकंठाय शर्वाय शशि मौलिने उग्रायोग्राघ नाशाय भीमाय भयहारिणे ईशानाय नमस्तुभ्यं पशुनाम पतये नमः। आप जानते हैं कि ऐसे कौन से नियम हैं जिनका पालन आपको Pradosh व्रत के दिन करना होता है। इस दिन आपको ध्यान रखना है कि काले रंग के वस्त्र नहीं पहनने चाहिए। अगर आप Pradosh व्रत रख रहे हैं तो भोजन यानी कि अन्न का सेवन आपको नहीं करना चाहिए, केवल फलाहार आपको करना चाहिए। बिना वजह गुस्सा या फिर निंदा ना करें आप, अपनी वाणी पर आज के दिन आपको कंट्रोल रखना चाहिए। इसके साथ ही जो पूजा आज के दिन आप करते हैं वो किसी आसन पर बैठकर ही करनी चाहिए। कुश का आसन Pradosh व्रत की पूजा के लिए सर्वोत्तम माना जाता है। इस दिन आपके घर में शुद्ध सात्विक भोजन बने तो बहुत अच्छा है, लेकिन किसी भी प्रकार से आज के दिन आपके घर में तामसिक भोजन नहीं बनना चाहिए। इस प्रकार बुध प्रदोष रखने से भगवान भोलेनाथ की असीम कृपा प्राप्त होती है। इसके साथ ही घर के सदस्यों का स्वास्थ्य भी अच्छा रहता है और ख़ासकर बच्चों की बुद्धि भी कुशाग्र होती है और उनकी सेहत भी अच्छी रहती है। तो दोस्तों, यह थी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आज की ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में भोलेनाथ की जय लिखना मत भूलिएगा।